हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर, जहां हम आपके लिए लेकर आए हैं ITI electrician theory subject की फर्स्ट ईयर के इम्पोर्टेंट टॉपिक की रेगुलर क्लासेस। और आज की इस क्लास में आज हम पढ़ने वाले हैं basic electricity. दोस्तों, basic electricity ITI electrician का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चन फर्स्ट ईयर में आते हैं और ये टॉपिक एक वीडियो में कवर नहीं हो पाएगा, तो इसकी और भी पार्ट्स आने आगे नेक्स्ट वीडियोस में आपको मिल जाएंगे। आगे आने वाली वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। तो दोस्तों, बिना देर के शुरू करते हैं आज के वीडियो को और पढ़ते हैं basic electricity को।
तो दोस्तों शुरुआत करते हैं basic electricity टॉपिक के परमाणु से। यहाँ परमाणु क्या होता है इसके बारे में हम देखेंगे। किसी पदार्थ का वह छोटा से छोटा कण जो रासायनिक क्रियाओं में भाग ले सके अथवा रासायनिक क्रियाओं के द्वारा पृथक यानी अलग किया जा सके उसे परमाणु हम कहते हैं। यहाँ परमाणु के संरचना के बारे में कुछ तथ्य दिए गए हैं। पहला है, यह प्रकृति में स्वतंत्र रूप से विद्यमान नहीं रहता है, यह अलग अलग पदार्थ में अलग अलग परमाणु होते हैं। दूसरा है, यह मुख्यतः प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन से बना होता है। इस प्रकार से होता है। यहाँ परमाणु की संरचना में इसमें एक नाभिक होती है, नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं, दोनों का भार बराबर होते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन होता है ये इस प्रकार इनकी जो कक्षाएं होती हैं इसमें चक्कर लगाता रहता है, ये एल वन एल टू इस प्रकार से। तीसरा है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन ये प्राकृतिक के मूल कण माने जाते हैं। ये तीनों के तीनों जो प्राकृतिक हैं इसके मूल कण माने जाते हैं। चौथा है, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन परमाणु के नाभिक में विद्यमान रहते हैं। ये नाभिक होती है इसके, यहाँ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं, दोनों का भार बराबर होता है। जो परमाणु के सकेंद्रीय सघन भाग होता है, केंद्रीय यानी यहाँ ये मुख्य भाग होता है इसका नाभिक का, जहाँ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहता है, और इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर चक्कर लगाता है। प्रोटॉन पर आवेश प्लस एक पॉइंट छः इंटू दस के माइनस उन्नीस घात कूलाम आवेश पर होता है। न्यूट्रॉन पर आवेशहीन होता है, जो न्यूट्रॉन होता है इस पर किसी प्रकार का आवेश नहीं होता है। और इलेक्ट्रॉन पर माइनस एक पॉइंट छः इंटू दस के घात माइनस उन्नीस कूलाम आवेश होता है। दोनों पर आवेश बराबर होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पर अंतर ये होता है, प्रोटॉन पर प्लस का होता है और इलेक्ट्रॉन पर माइनस का होता है। मुक्त इलेक्ट्रॉन, देखो इलेक्ट्रॉन दो प्रकार के होते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन, संयोजी इलेक्ट्रॉन। यहाँ मुक्त इलेक्ट्रॉन की हम बात करेंगे। अधिकांश धातुओं की अंतिम कक्षा में केवल एक या दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिन्हें मुक्त इलेक्ट्रॉन हम कहते हैं। यह आपको कुछ धातु दी गई है, यहाँ इलेक्ट्रॉन अलग-अलग होते हैं, जैसे अंतिम कक्षा इसकी ये है तो इसमें एक या दो इलेक्ट्रॉन है तो ये मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे। संयोजी इलेक्ट्रॉन वह होते हैं अंतिम कक्षा में जितनी भी इलेक्ट्रॉन होते हैं उसे हम संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं।
अगला है, नाभिक से दूर होने के कारण ये लगभग मुक्त अवस्था में होता है। जो इलेक्ट्रॉन है ये नाभिक के चारों लगा, चक्कर लगाता है, ये कुछ दूरी पर जाने के बाद में जैसे जैसे इनके चक्कर बढ़ते हैं वैसे वैसे ये नाभिक से दूर चला जाता है, इसीलिए इसे मुक्त इलेक्ट्रॉन हम कहते हैं। अगला है, मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण ही आवेश चालक के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुंचता है। देखो आपने देखा होगा चालक होता है, इसमें जो इलेक्ट्रॉन है एक, एक सिरा है दूसरा सिरा है, इसी के कारण ये प्लस से माइनस तक पहुंच पाता है। अगला है, ठोस धातु के तार में विद्युत धारा का प्रवाह मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। जिसमें आपसे कोई पूछ ले चालक तार में जो विद्युत धारा है किसके कारण प्रवाहित होते हैं, वह होते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है और काफी बार इसको पूछते भी हैं। जबकि विद्युत अपघट्य, विद्युत अपघट्य क्या होता है, ये विद्युत अपघट्य सेल, बैटरी आदि में होता है, में धारा प्रवाह आयन के कारण होता है। यहाँ भी क्वेश्चन बन सकता है। विद्युत अपघट्य ये सेल, सेल और बैटरी में आपको देखने को मिलेगी। वहाँ विद्युत धारा किसके कारण होती है, आयनों के कारण प्रवाह होती है। जबकि चालक तार में विद्युत धारा किसके कारण प्रवाहित होती है, वो होती है मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण। इसके बाद में अगला है आवेश। आवेश क्या होता है ये आपको जानना बहुत जरूरी है। ये किसी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण कोई वस्तु वैद्युत आकर्षण या विकर्षण, विकर्षण का मतलब होता है प्रतिकर्षण का अनुभव कराते हैं। देखो आपने देखा होगा कोई भी चालक है, आकर्षण मतलब कोई भी वस्तु को आकर्षण करना, विकर्षण दूर फेंकना, ये इसके मुख्य गुण होते हैं, अनुभव कराती हैं। आवेश का एसआई मात्रक कूलाम होता है, जबकि एसआई मात्रक का मतलब होता है क्योंकि भारत में तीन प्रकार की प्रणालियां लागू है, एमकेएस, सीजीएस और एफएसजी। जबकि एसआई प्रणाली ये पूरे इंडिया में लागू होती है, इसीलिए इसका मात्रक कूलाम है। इसे सी से सी इसका प्रतीक चिन्ह है, इसके द्वारा इसे दर्शाया जाता है। आवेश का मात्रक एम्पियर सेकंड भी होता है। ये एम्पियर सेकंड क्यों होता है ये भी जानना आपको जरूरी है। ये आवेश है, एम्पियर सेकंड इसीलिए कहते हैं इसे क्योंकि इसका जो सूत्र होता है क्यू बराबर आई इंटू टी, आई है ये धारा है और टी क्या है यहाँ समय है, तो इनको दोनों को आपस में एम्पियर सेकंड भी बोल सकते हैं। इसी कारण कूलाम का मात्रक, आवेश का मात्रक एम्पियर सेकंड भी हम कह सकते हैं। आवेश के लिए धन और ऋण शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने दिया, ये क्वेश्चन आपके आ सकता है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था, क्योंकि आवेश दो होते हैं, धनावेश ऋणायन। अब यह चालक तार में या कोई धात्विक पदार्थ में आपको देखने को मिलता है।
वस्तु को आवेशित करने की प्रक्रिया सर्वप्रथम थेल्स ने बताई थी कि वस्तु में चार्ज किस प्रकार से किया जाता है। ये किसने बताया? थेल्स ने। ये एक वैज्ञानिक है। सर्वप्रथम विद्युत का आविष्कार भी थेल्स ने किया था। थेल्स के अनुसार जब कोई कांच के टुकड़े को रेशम के कपड़े से रगड़ा जाता है तो कांच का टुकड़ा इलेक्ट्रॉन त्याग करने के कारण धन आवेशित हो जाता है तथा रेशम का कपड़ा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने के कारण वह ऋण आवेशित हो जाता है। तो यहाँ आपको देखना पड़ेगा, इसी यहाँ एक सूत्र दिया है क्यू, क्यू ये आवेश है, एन, एन ए त्याग, जो इलेक्ट्रॉन त्यागता है या ग्रहण करता है, ए ये इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है। तो इस सूत्र के माध्यम से भी हम समझ सकते हैं। इसके बाद में कूलाम का नियम, ये आपको जानना अति आवश्यक है। कूलाम का नियम क्या होता है? अगर कोई भी दो आवेश हैं Q1 तथा Q2 एक दूसरे से R दूरी पर हो तो उसके बीच कार्य करने वाला विद्युत आकर्षण बल उनके आवेशों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के वित्त अनुपाती यानी विलोम अर्थात आपको यहाँ समझाया गया है। ये चालक तार है, आपको नजर आ रहा होगा। यहाँ दो आवेश हैं, Q1, ये Q1 है और ये Q2 है। यहाँ से यहाँ तक बीच की दूरी है। जब ये आवेश इधर आते हैं 2 पे, इसको वापस भी जाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से यहाँ की बीच की दूरी होगी। इसको आपको दो बार ये तय करता है, इसीलिए इसमें जो बल लगेगा वह आप इस सूत्र के द्वारा भी दर्शाया जा सकता है। तो F बराबर Q1 one into Q two, ये दोनों जो इस बल के बराबर हो रहे हैं, परंतु यहाँ इसको आना और जाना दो बार हो गया तो इनकी जो दूरी होगी ये इसको आप स्क्वायर के द्वारा दर्शाया जाता है। तो हम कह सकते हैं कोई भी चालक, कोई भी पदार्थ, कोई भी धातु की वस्तु इसी कूलाम के नियम से हम इनको दर्शाया जा सकता है। यहाँ आपको एक सूत्र भी दिया गया है जिसे F बराबर एक बटा चार पाई, पाई का मतलब होता है बाईस बटा, ये आपका Q है, इसको Q1 Q2 बटा आर स्क्वायर यानी दूरी, इसके द्वारा भी आप दर्शा सकते हैं। यहाँ के स्थानांतक है तो इसका जो मान है नौ इंटू दस के पावर नौ एन, एन यहाँ आपके जो इसके टर्न दिए गए minus M square, M square का मतलब होता है कि उसमें कितना वेट है, सी स्क्वायर, सी का मान होता है यहाँ आपके जो चालक तार हैं वो कितने कनेक्टर हैं। देखो आपने देखा होगा चालक तार कोई भी केबल होती है उसमें एक दो पाँच कितने भी हो सकते हैं, ये आपको दिखाए गए हैं। इसके बाद में आता है विद्युत वाहक बल यानी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बहुत जरूरी है। ये क्या होता है और इसको कैसे उत्पन्न किया जाता है। यहाँ देखो, किसी चालक पदार्थ में से विद्युत धारा को एक सिरे से दूसरे सिरे तक प्रवाहित करने वाला बल विद्युत वाहक बल कहलाता है। यहाँ आपको देखना देखना समझना पड़ेगा थोड़ा, आपको नजर आ रहा होगा। ये सेल, बैटरी, जनित्र आदि से प्राप्त किया जाता है। आपने देखा होगा सेल एक विद्युत वाहक बल पैदा करता है, बैटरी है एक विद्युत वाहक बल पैदा करता है, जनरेटर है एक विद्युत वाहक बल पैदा करता है। यहाँ आपको एक सेल दिखाया गया है और इसका मात्रक वोल्ट होता है। ये सेल है, बीच में आपका रेजिस्टेंस लगा है, ये आपका वोल्ट मीटर लगा गया है। यहाँ से आपको ये इस लोड के लिए आपने जोड़ दिया गया है, इसको यहाँ ये वोल्टेज दर्शाएगा आपका कि भाई सेल में कितने विद्युत वाहक बल पैदा हुआ है, जिसे पाँच वोल्ट, दो वोल्ट, एक पॉइंट पाँच वोल्ट या आदि वोल्ट मीटर के द्वारा आप इसका वोल्टेज नाप सकते हैं और इसका मात्रक वोल्ट होता है। इसके बाद में अगला आता है विभव। विभव भी जानना अति आवश्यक है। ये विभव क्या होता है? एकांकी आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य उस बिंदु का विभव कहलाता है। अब इसका मात्रक भी वोल्ट होता है और इसका अन्य मात्रक जूल प्रति सेकंड या वोल्ट भी होता है। यहाँ आपको सूत्र दिया गया, दर्शाया गया है वी, ये विभव है। डब्ल्यू, डब्ल्यू क्या है? यहाँ कार्य है, क्यू आवेश है, कितना आवेश हुआ है, तो V बराबर डब्ल्यू बटा क्यू। यहाँ नोट में दिया गया है परिपथ में धारा प्रवाह शून्य होने पर विभवांतर का मान शून्य हो जाता है। ये आपके ओम के नियम से हम सत्यापित कर सकते हैं, जिसे यहाँ दिया गया है ओम का नियम के अनुसार जैसे जैसे आप धारा बढ़ाएंगे वैसे वैसे विभवांतर भी बढ़ेगा। V बराबर I into are. तो इस नियम से हम सत्यापित कर सकते हैं कि V बराबर I, क्योंकि ये दोनों समान हैं, इसीलिए अगर मान लो वोल्टेज का मान शून्य है तो धारा का मान भी शून्य हो जाएगा। यही बात आपको यहाँ समझाई गई है। इसके बाद में आता है विभवांतर। जब किसी चालक में से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके सिरों के विभव में कुछ अंतर पैदा हो जाता है, उसे विभवांतर हम कहते हैं। देखो कोई भी चालक है इस प्रकार का, यहाँ आपने वोल्टेज दी, अब वोल्टेज जैसे सेल बैटरी या कुछ भी ले लो सेल में से, अब ये 1.5 वोल्ट का है। जब आप इसे लोड से जोड़ेंगे तो यहाँ जब वोल्टेज नापेंगे तो वहाँ जो वोल्टेज आएगा आपका 1.4 आ गया, तो इसके दोनों सिरों के बीच का जो अंतर आ गया 0.1 का, उसे हम विभवांतर के नाम से जानते हैं। इसके बाद में है विद्युत विद्युतीय क्षेत्र। जो विद्युतीय क्षेत्र होता है, विद्युत अपना प्रभाव कहाँ कहाँ डालते हैं वह इसके बारे में हम आगे इसी टॉपिक में पढ़ेंगे।
किसी आवेश या आवेशों के चारों ओर वह क्षेत्र जिसमें कोई दूसरा आवेश अपना, अपने एक बल का अनुभव कराता है, विद्युतीय क्षेत्र कहलाता है। ये आपको नजर आ रहा होगा, ये चालक तार, ये यहाँ से यहाँ तक इसका क्षेत्र फैला गया, फैलाया गया है। ये आपको यहाँ प्लस से माइनस, प्लस से माइनस, ये एक अपना मार्ग पूर्ण कर रहा है, ये विद्युतीय क्षेत्र कहलाता है। सघन विद्युतीय क्षेत्र के लिए सघन तथा विरल विद्युतीय क्षेत्र के लिए विरल बल रेखाओं का प्रयोग किया जाता है। अलग-अलग सघन और विरल दोनों प्रकार के विद्युत क्षेत्र के लिए अलग-अलग बल रेखाओं का हम प्रयोग करते हैं। एक समान विद्युतीय क्षेत्र के लिए एक समान बल रेखाओं का प्रयोग हम करते हैं। अगला है विद्युतीय बल रेखा। अब देखो, विद्युतीय बल रेखा किसी आवेश के चारों ओर के विद्युतीय क्षेत्र को दिखाने वाला बल रेखा है, विद्युतीय बल रेखाएं कहलाती हैं। ये बल रेखाएं काल्पनिक होती हैं। इसके बाद में विद्युतीय बल रेखाओं के गुण, इसके क्या गुण होना चाहिए। विद्युतीय बल रेखा जन आवेश से शुरू होकर ऋण आवेश पर खत्म होती है। यहाँ देखो, यहाँ से जब विद्युतीय बल चलेगा प्लस से माइनस की तरफ, तो यहाँ ये खत्म हो रही है इस प्रकार से। ये रेखाएं एक दूसरे को नहीं काटते हैं, कभी भी एक दूसरे को नहीं काटते हैं, क्योंकि काटे गए बल बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की दो दिशा होगी जो संभव नहीं है, क्योंकि विद्युत धारा एक ही दिशा में जाती है, दूसरे दिशा में नहीं। सघन विद्युत, सघन विद्युतीय क्षेत्र के लिए सघन तथा विरल विद्युतीय क्षेत्र के लिए विरल बल रेखाओं का प्रयोग किया जाता है। एक समान विद्युतीय क्षेत्र के लिए एक समान बल रेखा का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद में अगला है विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता। जो तीव्रता होती है वह किस प्रकार से आप उसका प्रयोग करते हैं। यदि किसी विद्युतीय क्षेत्र में किसी बिंदु पर, जिसे Q1 आवेश पर बल लगाता है, तो उस बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता यहाँ E बराबर F, F क्या है, बल है, Q क्या है, आवेश है, और E आपका विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता है। विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक न्यूटन प्रति साइकिल माइनस एक यानी एक सदिश राशि बताई गई है। क्यों? क्योंकि इसकी तीव्रता एक दिशा में होती है। ये एक प्रकार की सदिश राशि होती है। राशियां दो प्रकार की होती है, एक तो सदिश, एक अदिश।
किसी खोखले चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो जाती है। आपने देखा होगा कोई पाइप होता है, बीच में से खोखला होता है, कोई ठोस होता है, तो दोनों की हम तुलना करेंगे तो जो खोखला पाइप होगा उसके जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमेशा शून्य होती है, क्योंकि उसके अंदर का माध्यम हवा है, उसके अंदर क्या है, हवा भरी है। इसीलिए बिजली चमकते समय कार के खिड़की और दरवाजे बंद कर लिए जाते हैं। यही कारण है, आपने देखा होगा कि बारिश में कोई भी गाड़ी है, अगर बिजली चमकती है तो उस बचने के लिए, उससे बचने के लिए आप क्या करेंगे, खिड़की और दरवाजे बंद कर लेते हैं। साबुन के बुलबुले को घन या ऋण आवेश देने पर उसका आकार बढ़ जाता है। आपने देखा होगा साबुन के बुलबुले अगर ऋण आवेश देंगे तो उसका आकार और बढ़ जाता है। अगला है आपका विद्युत धारा। देखो विद्युत धारा आपने किससे जुड़ी हुई है, ये इलेक्ट्रॉन से जुड़ी हुई है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नहीं है चालक में, विद्युत धारा कहाँ से प्रवाहित होगी। अब यहाँ है किसी तत्व या पदार्थ, देखो तत्व क्या होता है, किसी भी एक ही प्रकार के परमाणु से बना पदार्थ तत्व कहलाता है। और पदार्थ क्या होता है, किसी भी वस्तु का वेट तथा वह अपना स्थान घेरती है वह पदार्थ कहलाता है। तो किसी तत्व या पदार्थ में से इलेक्ट्रॉन का प्रवाह विद्युत धारा कहलाती है। कोई भी पदार्थ या तत्वों में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं उसे हम विद्युत धारा कहते हैं, या आवेश की प्रवाह दर को विद्युत धारा कहते हैं। इसका प्रतीक चिन्ह आई होता है और मात्रक एम्पियर होता है, ये एम्पियर होता है। तो इस प्रकार से मात्रक और प्रतीक चिन्ह आपको याद रखना है। यहाँ सूत्र दिया गया है आई बराबर क्यू बटा टी। आई विद्युत धारा है, क्यू आवेश है और टी क्या है, समय है। तो इसका एसआई मात्रक क्या है, एम्पियर। इसके बाद में यदि किसी बिंदु से एक सेकंड में छह पॉइंट अट्ठाईस इंटू दस के घात अट्ठारह इलेक्ट्रॉन प्रवाहित हो जाए तो वह विद्युत धारा का, का मान एक एम्पियर होता है। यानी एक सेकंड में कितनी इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होना चाहिए, छह पॉइंट अट्ठाईस इंटू दस के पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में, वह किसके बराबर है, एक एम्पियर के बराबर है। विद्युत धारा का वेग प्रकाश के वेग के समान होता है, कितना होता है, तीन इंटू दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। यही विद्युत धारा की भी गति होती है। विद्युत धारा एक अदिश राशि होती है। मैंने आपको बताया था कि जो राशियां हैं दो प्रकार की होती है, एक तो सदिश राशि, एक अदिश राशि। क्योंकि ये सदिश के जोड़ नियमों का पालन नहीं करते हैं, इसीलिए इसको अदिश राशि में रखा गया है। अगर इसकी तीव्रता की बात करें वह एक प्रकार की सदिश राशि होती है। यह आपको डायग्राम नजर आ रहा होगा, यहाँ एक बैटरी लगी गई लगाई गई, ये आपका एक बल्ब है, ये उपकरण के रूप में। यहाँ आपको देखना पड़ेगा कि ये धन आयन है और ये ऋण है। यहाँ से प्लस से माइनस की तरफ धारा प्रवाहित हो रही है परंतु इलेक्ट्रॉन ये माइनस से किधर जा रहे हैं, प्लस की ओर जा रहे हैं। ये इलेक्ट्रॉन माइनस से प्लस की ओर प्रवाहित हो रहे हैं, एकदम विपरीत हो रहा है। तो यहाँ देखो, जब भी आप स्विच को ऑन करेंगे तो यहाँ आपका बल्ब प्रकाशित हो जाएगा, परंतु इलेक्ट्रॉन विपरीत दिशा में गमन करते हैं और इनको जब भी विद्युत परिपथ पूर्ण माना जाता है। जब विद्युत परिपथ पूर्ण हो जाता है, ये अपना वोल्टेज बाहर निकालता है और बल्ब आदि प्रकाशित होता है।
तो दोस्तों ये थी आज की क्लास basic electricity की पार्ट वन। दोस्तों basic electricity के नेक्स्ट जो दो पार्ट आने वाले हैं वो आपको आगे आने वाली वीडियोस में मिल जाएंगे। इसके लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। और आप लोगों से मैं कहना चाहूँगा, अगर हमारा यूट्यूब पर आपके लिए ऑनलाइन क्लास लगाना आपको अच्छा लगा हो तो और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही अपने दोस्तों के बीच में शेयर ज़रूर कर देना, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन आपके लिए आगे और वीडियोस को बनाने का मिलता रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.